कहते हैं कि शिक्षा ही सभी समस्याओं का समाधान है, चाहे गरीबी-अशांति हो या फिर विकास की कमी। इन सभी समस्याओं के समाधान का रास्ता अगर कहीं से होकर गुजरता है तो वह है शिक्षा। आज 24 जनवरी के दिन भी दुनिया के लिए इसलिए बेहद खास है। इस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। दुनिया भर में आज चौथा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जा रहा है। शिक्षा का महत्व दुनिया भर में पहुंचाने के मकसद से बीते चार साल से हर साल 24 जनवरी को international education day के रूप में मनाया जाता है। बुनियादी अधिकार होने के बावजूद आज भी दुनिया के कई हिस्सों में या तो बच्चों तक शिक्षा की पहुंच नहीं है या उन्हें इसके लिए बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने शांति और विकास के लिए शिक्षा की भूमिका को बढ़ावा देने के मकसद से 3 दिसंबर 2018 को हर साल 24 जनवरी के दिन अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया। इस फैसले के बाद नाइजीरिया और अंठावन अन्य सदस्य राष्ट्रों ने इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन को अपनाया। हर बच्चे तक मुफ्त और बुनियादी शिक्षा की पहुंच हो, इस उद्देश्य के साथ हर साल यह मनाया जाने लगा। हर साल की तरह इस साल भी इस दिन के लिए एक थीम तय की गई है। हर साल यह दिन किसी खास थीम के साथ मनाया जाता है। साल 2022 के लिए अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की थीम है चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन। इसके पीछे का मकसद है कि बीते दो सालों में शिक्षा क्षेत्र पर हुए प्रभाव को देखते हुए एक बार फिर से उन तरीकों पर ध्यान देने की ज़रूरत है जिससे शिक्षा को सभी तक आसानी से पहुंचाया जा सके। इस दिन को अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरीकों से मनाया जाता है। इस दौरान कई ग्लोबल इवेंट्स आयोजित किए जाते हैं, जिनके मुख्य तीन विषय होते हैं लर्निंग, इनोवेशन और फाइनेंसिंग। इतना ही नहीं, यूनेस्को के पेरिस और न्यूयॉर्क मुख्यालय में इस तरह के ग्लोबल इवेंट्स आयोजित किए जाते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.